Hello student, welcome back to our channel RAC GYAN. Student, जिन बच्चों के एग्ज़ाम 2022 में होने थे आईटीआई के, उन बच्चों के एग्ज़ाम के टाइम टेबल को जारी कर दिया गया है। डीजीटी ने फ़िलहाल में ही 18 तारीख को जो है कि नोटिस जारी किया है। जो बच्चे का बैक लगा था फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम में, प्रैक्टिकल और ईडी के एग्ज़ाम में, उन बच्चों का टाइम टेबल जारी कर दिया गया है। डीजीटी ने 18 तारीख को अपने नोटिफिकेशन में जारी किया है। साथ ही साथ ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ITI RAC GYAN में ऐसे ही रिलेटेड आईटीआई के वीडियोस मिलती रहेंगी तैयारी के और एग्ज़ाम के। आइए हम उस नोटिस को देखते हैं कि इस प्रकार का नोटिस टाइम टेबल जारी हुआ है। यहाँ पर ये नोटिस जो है 18 तारीख की जारी हुई है, 18 दो 2022 को जारी हुआ है आईटीआई के एग्ज़ाम के लिए। और आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि जिन बच्चों का एग्ज़ामिनेशन, जो बच्चे जो है कि एग्ज़ाम प्रैक्टिकल या ईडी में एनुअल सिस्टम या एनुअल सिस्टम डीएसटी ट्रेनीज के लिए है, या जो बच्चों का जो है कि 2018-19 या फिर 2018 से 20 और 2019 से 20 या 2019 से 21 और 2020 से 21 या 2020 से 22 ईयर क्या रेगुलर टाइम ही है उन लोगों की ड्यूरेशन उतने सा, जिन सेशन के हैं वो बच्चे, उन लोगों का एग्ज़ाम यहाँ पर सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम होना है। जो बच्चे अपने first year and second year के जो है कि प्रैक्टिकल या ईडी एग्ज़ाम में जो है कि फेल हो गए थे या जिनका बैक लग गया था, यह नोटिस उन लोगों के लिए है जो बच्चे अपने प्रैक्टिकल और या ईडी के एग्ज़ाम में फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में फेल हो गए थे, उनके लिए यहाँ पर नोटिस जारी की गई है और साथ ही साथ टाइम टेबल जारी किया गया है। टाइम टेबल को हम देखेंगे कि किस प्रकार से बच्चों का एग्ज़ाम यहाँ पर होना है। सर्वप्रथम हम नीचे चलते हैं कि एग्ज़ाम किस किस डेट को होना है और कौन से टाइम को होना है। यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है supplementary and left over trainees annual system 2018 से 19, 2018 से 20, first year and second year trade, supplementary and over left trainees annual system DST 2019 से 20 और 2019 से 21 बच्चों के लिए, regular trainees annual system DST 2020 से 2022 तक के जो फर्स्ट ईयर के हैं। अब देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं जिनका प्रैक्टिकल में जो है कि बैक लगा था, उनका एग्ज़ाम 8/3/2022 को लेके यानी कि मार्च में सुबह साढ़े नौ बजे से होगा। For all trade trainees one year duration trade, one year of second year duration trade admitted in session अगस्त 2018 से 19 या 18 19 या 22 में जो बच्चों का बैक लगा था, जो, जो बच्चे उस सेशन के हैं उन लोगों का एग्ज़ाम जो है कि 8 तारीख को होना है। अब जो बच्चे प्रैक्टिकल में, जो बच्चे सेकेंड ईयर के हैं, आप देखिए जो बच्चे सेकेंड ईयर के हैं उनका प्रैक्टिकल में जिनका बैक लगा था उनका 10 और 11 तारीख को एग्जाम होना है सुबह साढ़े नौ बजे। और यहाँ पे आगे हम बढ़ेंगे, जिन बच्चों का अब इंजीनियरिंग ड्राइंग में बैक लगा था, जिन बच्चों का इंजीनियरिंग ड्राइंग में बैक लगा था, सॉरी जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं उनका एग्जाम 12 तारीख को होना है सुबह 10 बजे से लेके for all trades for training one year of and second year duration trade admitted in season अगस्त 2018 उन्नीस एंड बाईस, जो बच्चे 2018, 19 और 20 के सेशन के हैं उनका एग्ज़ाम फर्स्ट ईयर का, जिनका इंजीनियरिंग ड्राइंग में बैक लगा था, उनका एग्ज़ाम जो है कि 12 तारीख को होना है, 12 मार्च को। और उसी दिन जो है कि सेकेंड ईयर के बच्चों का ढाई बजे से एग्ज़ाम होना है, सेम डे को होगा, 12 तारीख को, 12 मार्च को ही एग्ज़ाम होगा। Engineering drawing for all trade trainees of second year of second year second duration, मतलब दो साल का जिनका एग्ज़ाम होता है, दो साल के जिसके सेशन होते हैं, जैसे कि मैकेनिकल जो भी होते हैं हमारे दो साल के ट्रेड होते हैं, उनके लिए जो है कि देखिए लिखा है ना यहाँ पे दो year duration trade admitted in 2018 से 19, जो जो बच्चों का दो साल का ड्यूरेशन होता है ट्रेड का, उन लोगों के लिए 2018 और 19 वालों का सेकेंड ईयर का एग्जाम जो है कि सप्लीमेंट्री का 12 तारीख को ढाई बजे से होने वाला है। आप सभी बच्चे एग्ज़ाम की तैयारी बढ़िया से करें और साथ ही साथ हमारे चैनल पे जो है कि मटेरियल अपलोड किए जा रहे हैं ताकि आप सभी की एग्ज़ाम बढ़िया से हो सके। और यहाँ पर अब फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों के ट्रेड अप मिल जाएंगे, दोनों के एग्ज़ाम की <clears throat> तैयारी के लिए आप सभी को फर्स्ट चैप्टर से अब वीडियोज़ अपलोड होंगे जल्दी जल्द, और साथ ही साथ टेस्ट भी कराए जाएंगे। हमारे ग्रुप में जुड़ने के लिए स्क्रीन पर दिख रहे नंबर पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं।